अगर तुम्हारी सौ बात की एक बात है तो मेरी हजार बात की एक बात है। हम इन पैसों से हनीमून पर ही जाएंगे। ये पैसे मैंने इकट्ठा किए हैं, तुमने नहीं। लेकिन है तो ये मेरे ही पैसे ना। क्यों? जब मैं कंजूसी करती हूँ तब तो तुम मुझे लंबी लिस्ट भर के ताने देते हो, और अब मैं अपने जमाए हुए पैसे अपनी मन मर्जी से खर्च भी नहीं करूं, ये कहाँ का इंसाफ है? कुसुम, तुम बात को समझ नहीं रही हो। देखो, मैं तुम्हें पैसे जुटाने के लिए और ढेर सारे पैसे दे दूंगा। हमारी तो अभी पूरी जिंदगी पड़ी है, लेकिन माँ और पापा वो दोनों तो बस अब चार दिन के मेहमान ही रह गए हैं। कभी भी उन्हें ऊपर वाले का बुलावा आ सकता है। उन्हें इन पैसों से चार धाम जाने दो ना बेबी, प्लीज। लेकिन हेमंत, अरे मेरी कुसुम, मेरी जान, मान जाओ ना प्लीज़। मैं पक्का प्रॉमिस करता हूँ कि हम दोनों हनीमून पर ज़रूर जाएंगे। तुम्हें हमारे प्यार के लिए, मेरे लिए मेरी बात माननी ही होगी कुसुम। हेमंत कुसुम को अपने प्यार का वास्ता देता है और कुसुम उसकी बात मान जाती है। कुसुम अपना हनीमून का प्लान कैंसिल कर देती है और हेमंत रामोला और चंपक लाल को चार धाम की यात्रा पर भेज देता है। ये लीजिए माँ जी, इसमें बूंदी के लड्डू है, अच्छे से ठूसना, ठीक है? बहू, हम जा रहे हैं, इस बात से तुम्हें खुशी होनी चाहिए, लेकिन तुम्हारा चेहरा तो मुरझाए हुए फूल की तरह हो चुका है। इसका मुंह तो पैदाइशी मुरझाया हुआ है। हाँ, खैर चलो बेटा, हमें देरी हो रही है, अपना ख्याल रखना। माँ, पापा, सामान मुझे दीजिए, मैं आता हूँ सामान लेकर। फिर हेमंत चंपकलाल और रामूला को बाहर तक छोड़ने जाता है। तभी कुसुम मुंह बनाते हुए अपने आप से कहती है, अच्छे खासे पैसे जुटाए थे मैंने, लेकिन मेरे बेवकूफ़ घन चक्कर पति ने मेरी सारी मेहनत एक मिनट में मिट्टी में मिला दी। हाँ, पूरे एक लाख रुपए थे, कब आए कब गए कुछ पता ही नहीं चला। अब तो मुझे लगता है कि मेरा हनीमून सीधे बुढ़ापे में ही पूरा होगा।
चंपकलाल और रामोला चार धाम की यात्रा पर चले जाते हैं। बद्रीनाथ के दर्शन हो चुके हैं, अब केदारनाथ पहुंचेंगे माँ और पापा। बस शिवजी करे अच्छे से सुरक्षित रूप से उनकी चढ़ाई हो जाए और उन्हें भोलेनाथ के दर्शन मिल जाए। हाँ हाँ, सो तो है। अरे जाने मन, तुम अब तक उदास हो। तुमसे मैंने कहा ना कि मैं तुम्हें हनीमून पर ज़रूर ले जाऊंगा। चलो अब अच्छी सी स्माइल दे दो। क्यों, तुम क्या फोटोग्राफर हो? चलो जाओ यहाँ से, अभी मेरे मूड के बारह बजे हुए हैं। लेकिन दो दिनों बाद अचानक से एक खबर आती है जिसे देखकर हेमंत और कुसुम के पैरों तले जमीन खिसक जाती है। बाढ़ के सैलाब ने ले ली सैकड़ों लोगों की जान, लेकिन हैरानी वाली बात यह है कि इतनी बड़ी तबाही होने के बावजूद भी केदारनाथ के मंदिर को कुछ नहीं हुआ। ये क्या? इसका मतलब माँ जी और पापा जी टपक गए? नहीं, मेरे माँ पापा, अब मैं क्या करूँगा कुसुम? ये क्या हो गया कुसुम? शांत हो जाओ हेमंत, अब जो हुआ सो हुआ। क्या फायदा हुआ, मेरे पैसे भी डूब गए और वो दोनों बुढ़े भी। हाँ, इससे अच्छा तो मैं और हेमंत हनीमून पर ही चले जाते। तभी उनके घर पर अंगूरी और पोपटलाल भी आते हैं। हाय रे मीठे अंगूर की कसम, ये बहुत गलत हुआ। रामोला बहन और चंपक भाई नहीं रहे। अब मैं गली की चुड़ैलों की चुगलियां किस चुड़ैल से करूंगी? एक रामोला बहन ही तो थी। मेरा दोस्त चंपक। ओफो, ये तीनों ना आज अपने लाउड स्पीकर के रोने से मुझे पक्का बहरा करके ही छोड़ेंगे। कुसुम उन दोनों की मौत की खबर सुनकर ना ही खुश होती है और ना ही उदास। वही हेमंत का रो रो कर बुरा हाल हो चुका था। उन्हें मौसम विभाग से जानकारी मिलती है कि सभी यात्री मर चुके हैं और बचे हुए यात्रियों को डिजास्टर मैनेजमेंट ने हेलीकॉप्टर से रेस्क्यू कर लिया है, जिनमें रामोला और चंपकलाल नहीं होते। और इससे ये साफ पता चल जाता है कि वो दोनों मर चुके हैं। फिर कुसुम अगले दिन अखबार में इश्तेहार पढ़ती है ओ तेरी, ये तो सोने पे सुहागा हो गया। केदारनाथ के बाढ़ में मरे हुए लोगों के परिवारों को मिलेंगे सात लाख रुपए, यानी माँ जी और पापा जी दोनों को मिला के चौदह लाख रुपए। होए होए होए, ये तो कमाल ही हो गया। किसी ने सच ही कहा है, भगवान जब भी देता है छप्पर फाड़ कर देता है। फिर कुसुम ये बात हेमंत को बताती है, लेकिन हेमंत अपने माता पिता की मौत के बाद सदमे में चला जाता है, इसीलिए वो कुसुम की बातों पर इतना ध्यान नहीं देता और उसे डांटते हुए कहता है, कुसुम, यहाँ मैंने अपने माँ पापा को खोया है और तुम्हें पैसों की पड़ी है, लेकिन हेमंत, ये पैसे हमारे ही काम आएंगे ना, हमारे भविष्य के लिए। मीठे अंगूर की कसम हेमंत बेटा, कुसुम एकदम सही कह रही है। वैसे भी तुम लोगों की बारह महीने की तंगी ही चलती रहती है, कुसुम और कितनी कंजूसी करती रहेगी। जैसे तैसे हेमंत कुसुम के साथ सरकारी ऑफिस में जाने के लिए मान जाता है और वहाँ से उन्हें सात और सात यानी पूरे चौदह लाख रुपए मिलते हैं। कुसुम वो चौदह लाख रुपए देखकर बहुत खुश हो जाती है। उसकी खुशी सातवें आसमान पर चली जाती है और फिर वो तुरंत टूरिस्ट गाइड को कांटेक्ट करती है और उससे मिलने की अपॉइंटमेंट फिक्स करती है। हेमंत, चलो ना, जल्दी चलो, मेरी अभी अभी एक टूरिस्ट गाइड गोलू चंद से बात हुई है। पेरिस का बम्पर ऑफर चल रहा है, ऐसे में हम इस मौके पे चौका मार के ही रहेंगे और इसे अपने हाथ से जाने नहीं देंगे। चलो जल्दी करो हेमंत। कुसुम, तुम्हारा दिमाग सच में खराब हो चुका है। अभी तक मेरे माँ पापा की तेरहवीं तक नहीं हुई है और तुम्हें हनीमून मनाने की पड़ी है। हेमंत, जिंदगी में कुछ मौके सिर्फ कुछ ही समय तक सीमित होते हैं। बाय गॉड, अगर ये मौका हमारे हाथ से छूट गया ना तो सारे चौदह लाख रुपए खर्च हो जाएंगे। इस बम्पर ऑफर के चलते हुए हमें सस्ते में पेरिस घूमने का मौका मिल रहा है। प्लीज़ चलो ना। कुसुम इतने पैसे आने के बाद भी अपनी कंजूसी नहीं छोड़ती। वो हेमंत का हाथ पकड़कर उसे ज़बरदस्ती टूरिस्ट गाइड गोलू चंद के पास ले जाती है।
और वो लोग पेरिस के सारे लोकेशंस फिक्स करते हैं और उनके हनीमून की सारी प्लानिंग करते हैं। वाह हेमंत, ये देखो ना एफिल टावर। हम भी इसके पास जाकर रोमांटिक सी तस्वीर खींचेंगे और चर्च में भी जाएंगे और ढेर सारा स्वादिष्ट खाना भी खाएंगे। ठीक है कुसुम, जैसा तुम चाहो। हेमंत भी अब कुसुम की हाँ में अपनी हाँ मिलाता है। वहाँ से वो लोग घर आते हैं। तभी उन्हें घर खुला हुआ दिखता है। हाय दैया, घर खुला कैसे है? कहीं चोर तो नहीं घुस गए अंदर? चलो देखते हैं। जब हेमंत और कुसुम घर के अंदर जाते हैं तब वो दोनों वहां पर रामूला और चंपकलाल को देखते हैं और उन्हें देखकर कुसुम और हेमंत एकदम से डर जाते हैं।
नहीं, भूत, बचाओ!
अरे बेवकूफो, अकल के अंधो, हम भूत नहीं है, हम मरे भी नहीं है, हम जिंदा है। क्या? हाँ, केदारनाथ के बाढ़ में कुछ लोग बहकर उत्तराखंड की ओर चले गए थे और उनमें से हम भी थे। हमारी जान सही सलामत बच गई बच्चों। उन दोनों को जिंदा देखकर कुसुम अपना सर पकड़ लेती है और हेमंत और कुसुम चिंतित होकर एक दूसरे की शक्ल देखते हैं। हमें आप दोनों के मरने की वजह से चौदह लाख रुपए मिले हैं, अब क्या होगा? आखिर कुसुम क्या करेगी उन पैसों का? क्या वो पैसे लौटा देगी? जानने के लिए हमारा अगला episode देखना ना भूलें। और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।